अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha Medicaleducation. आज इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं vermiform appendix. बेसिकली हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है chapter small and large intestine. So उसमें हम लोग स्टडी कर रहे हैं लार्ज इंटेस्टाइन। प्रीवियस वीडियोस में हम लोगों ने स्टडी किया था सीकम एंड उसके अलावा हम लोगों ने देखा था इलियोसीकल वाल्व। सो आज हम स्टडी करेंगे vermiform appendix. बेसिकली होता क्या है, ये एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है और दी वर्म लाइक डाइवर्टिकुलम होता है जो कि प्रोजेक्ट होता है फ्रॉम दिस रीजन। मीन ये हमारे पास क्या है, सीकम है, जिसके बाद क्या स्टार्ट हो जाएगा, असेंडिंग कॉलन। सीकम के बाद कॉलन का ही तो पार्ट आता है। सो इसमें क्या होता है, ये है हमारे पास सीकम, ठीक है, सीकम के अबव होगा असेंडिंग कोलोन। सो ये जो हमारे पास प्रोजेक्शन है, बेसिकली ये हमारे पास होती एक ही प्रोजेक्शन है, बट ये हम लोगों ने डायरेक्शंस को इंडिकेट किया है। इस तरह से हमारे पास बहुत सारे vermiform appendix नहीं होते, एक सिंगल vermiform appendix होता है। सो ये क्या है, हमारे पास सीकम के पोस्टीरोमीडियल एस्पेक्ट से अराइज होती है। सो हम देख लेते हैं ये क्या है। It is a worm like diverticulum arising from the posteromedial wall 2 centimetre below the ileocaecal orifice. होता क्या है, ये हमारे पास इलियम, इलियम एंड हो रही है सीकम के इस पार्ट में, ठीक है। सो यहाँ पर जो जंक्शन बनता है उसको बोलते हैं इलियोसीकल जंक्शन। सो यहाँ पर क्या होता है, इलियोसीकल orifice और दी वाल्व। सो जो इलियोसीकल वाल्व होता है उसके 2 centimetre below on the posteromedial wall of the caecum क्या होता है हमारे पास, vermiform appendix. क्या है, पोस्टीरोमीडियल वॉल में है, उसके अलावा 2 सेंटीमीटर बिलो है to the ileocaecal orifice. So अब हम देख लेते हैं इसकी डायमेंशंस, मीन इसकी लेंथ कितनी है, विड्थ कितनी है। अगर हम इसकी लेंथ की बात करें तो ये कितना है, 2 टू 20 सेंटीमीटर लॉन्ग। अगर एवरेज इसकी लेंथ देखें तो विच इज़ 9 सेंटीमीटर, ठीक है। It is more longer in children, mean children की बात कंपैरिजन करें अडल्ट और चिल्ड्रन का, तो चिल्ड्रन में जो है वो हमारे पास vermiform appendix लॉन्गर होती है। अगर इसके डायमीटर की बात करें तो ये क्या है, it is 5 millimetre in diameter. So ये है हमारे पास डायमेंशन। एक सिंगल हमारे पास क्या है, vermiform appendix है। अब हम देख लेते हैं इसकी पोजीशंस, मीन क्या है, डिफरेंट पर्सन में इसकी जो पोजीशन है वो वेरी करती है। सो किसी में क्या है, ये पोस्टीरियर साइड पे है, किसी में राइट साइड पे अपवर्ड है, किसी में डाउनवर्ड है, किसी में बिल्कुल ही पीछे वाली साइड पे है। सो इसमें हम क्या करेंगे, इसकी पोजीशंस को स्टडी करेंगे। पोजीशन क्या है, it lies in the right iliac fossa. Mean हमारे पास क्या है, इलियक फोसा, वो भी राइट साइड के इलियक फोसा में ये लाई करती है। हमने 9 रीजन्स ऑफ एब्डोमेन को स्टडी किया था। सो उसमें क्या थे, 3 अप थे, 3 मिडल और 3 डाउन, ठीक है। सो इसमें जो ये जो राइट साइड पे आता है और इलियक फोसा है, ठीक है, this is the iliac region. So जो राइट इलियक फोसा है उसमें ये appendix लाई करती है and its position is compare to the hours hand of clock. हम क्या करते हैं, इसको स्टडी करने के लिए, सिंपल बनाने के लिए हम इसकी पोजीशन को कंपेयर कर देते हैं hours hand of the clock. Mean clock की जो और हैंड होती है उसके साथ हम लोग इसको कंपेयर करते हैं। सो हम देख लेते हैं ये क्या है हमारे पास vermiform appendix, उसकी डिफरेंट पोजीशन है। एक ये पोजीशन है, एक ये पोजीशन है, second position, this is third, this is fourth, this is fifth and this is six, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं इस पोजीशन को। इसमें क्या है, ये एक ही पोजीशन है, ठीक है। डिफरेंस बस इतना है कि जो इलियम के एंटीरियर है वो पेरी इलियल है, जो उसके बिहाइंड है वो पोस्ट इलियल है। दोनों हमारे पास क्या होती हैं, स्प्लेनिक होती हैं। इस पोजीशन को बोलते हैं स्प्लेनिक पोजीशन और दी टू ओ क्लॉक पोजीशन, ठीक है। ये जो पोजीशन है हमारे पास क्या है, two o'clock position. Mean अगर हम और हैंड की बात करें तो इस तरह से हमारे पास जो और हैंड होगी उसकी क्या पोजीशन होगी, टू ओ क्लॉक, ठीक है। सो इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, peri ileal and post ileal. Mean जो इलियम के पीछे है वो डॉटेड में शो की गई है, जो उसके फ्रंट पे है वो है पेरी इलियल, ठीक है। This is peri ileal, this is post ileal, so both are the splenic position और दी टू ओ क्लॉक पोजीशन, ठीक है। अगर हम उसके बिलो देखें तो वो क्या है, promontoric position, that is three o'clock position. उसके बिलो आ जाए तो हमारे पास क्या है, पेल्विक पोजीशन और the four o'clock. This is two o'clock, this is three o'clock, this is three o'clock, this is four o'clock. Next हम देख लेते हैं जो बिल्कुल स्ट्रेट और डाउनवर्ड है वो हमारे पास क्या होती है, मिड इंग्वाइनल और दी सिक्स ओ क्लॉक। अगर आपको याद हो तो हमने सीकम की जब पोजीशन को स्टडी किया था हमने बोला था it lies on the lateral half of the inguinal ligament, ठीक है। सो जो इंग्वाइनल लिगामेंट है उसके अबव सीकम प्रेजेंट होती है, ठीक है। सो जब सिक्स ओ क्लॉक appendix डाउनवर्ड आएगी तो वो क्या होगी, बिल्कुल मिड इंग्वाइनल रीजन पे होगी, मीन इंग्वाइनल लिगामेंट के दरमियान से पास करेगी। So this is six o'clock position. Next हम देख लेते हैं जो ऊपर को जा रही है इस तरह से वो क्या है, paracolic are the eleven o'clock position. Next हमारे पास क्या है, सिक्स पोजीशन जो बिल्कुल ही पीछे वाली साइड पे, मीन हमने उसको फुली डॉटेड बनाया है, इसका मतलब it is totally posterior to the caecum. So this is the retrocaecal position, ठीक है। मीन सीकम के बिल्कुल पीछे वाली साइड पे है, रेट्रो है, पोस्टीरियर है, ठीक है। हमारे पास कितनी है position, one two three four five and this is six, retro, ठीक है, पोस्टीरियर साइड पे है। ये हो गई हमारे पास पोजीशन। अब हम देख लेते हैं Appendicular orifice. मीन जो appendix है, vermiform appendix है, उसका कोई ना कोई orifice होगा। It is situated on the posteromedial aspect of caecum below the ileocecal orifice. यहाँ पर क्या होता है, इलियोसीकल जंक्शन होता है, उसका क्या होता है, ileocecal orifice. So ileocecal orifice के बिल्कुल टू सेंटीमीटर बिलो क्या होगा हमारे पास, Appendicular orifice. मीन वो भी क्या है, पोस्टीरोमीडियल एस्पेक्ट पे। Occasionally it is guarded by the fold of mucous membrane which is called valve of Gerlach. इसमें क्या होता है, हमारे पास जो appendix है उसकी जो ओपनिंग होती है उसको कौन कवर करता है, एक वेल्व लाइक स्ट्रक्चर होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन होती है जिसको हम बोलते हैं वेल्व ऑफ जर्लैक, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके पेरिटोनियल रिलेशंस। हमने बात की थी कि जो हमारे पास इंटेस्टाइन होती है उसको पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल के साथ कौन अटैच करता है, पेरिटोनियम के कुछ फोल्ड्स होते हैं। सो इसी तरह हमारे पास जो vermiform appendix है उसके साथ भी पेरिटोनियम के फोल्ड अटैच होते हैं। सो इसमें क्या होता है, it is suspended by a triangular fold of peritoneum.
Which is called meso appendix और दी अपेंडिकुलर मेसेंट्री। मीन जो ट्रायंगुलर शेप की पेरिटोनियम होगी जो हमारे पास appendix के साथ अटैच है उसको बोलेंगे हम मीजो appendix और दी अपेंडिकुलर मेसेंट्री। नेक्स्ट आती है इसकी ब्लड सप्लाई। इसको कौन सी आर्टरीज ब्लड सप्लाई करती हैं, उसमें आती है हमारे पास appendicular artery which is the branch of ileocecal artery. Mainly इसमें क्या है, अपेंडिकुलर आर्टरी जो है इसको ब्लड सप्लाई करती है, जो कि किसकी ब्रांच है, इलियोसीकल आर्टरी की, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसकी वीनस ड्रेनेज, जिसमें आएगी हमारे पास appendicular vein, ileocecal vein, superior mesenteric vein. These are three veins which involve in the venous drainage of the appendix. Next आ जाती है हमारे पास लिम्फेटिक ड्रेनेज। लिम्फेटिक ड्रेनेज में क्या है हमारे पास, सिंपली इलियोसीकल लिम्फ नोड्स होते हैं जो कि इसकी लिम्फेटिक ड्रेनेज में रोल प्ले करते हैं। नेक्स्ट आती है नर्व सप्लाई। नर्व सप्लाई हमारे पास बहुत होती है, सिंपैथेटिक भी और पैरासिम्पैथेटिक भी। सिंपैथेटिक नर्व सप्लाई में होगा हमारे पास coeliac plexus and parasympathetic nerve supply में है वागस नर्व। ये थी हमारे पास ओवरऑल vermiform appendix, जिसमें हम लोगों ने इसके स्टडी किए हैं mainly dimensions, positions, appendicular orifice, peritoneal relation, nerve supply, blood supply and lymphatic drainage. If you understand this video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.